नमस्कार मित्रों, मैं Dr Sandeep Bhasin meru mantra से। आप सब जानते हैं भारत के अंदर अद्भुत मंदिर और रहस्यमय स्थान हैं जो सालों से यहाँ पर हमारे लिए उपस्थित हैं ताकि हम उनका फ़ायदा उठा सकें। उनमें से एक ऐसा स्थान है श्री केदारनाथ जी का मंदिर, और ये एक अद्भुत रहस्यमय मंदिर है जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। लेकिन इसके विषय में आज हम एक और बात आपको बताएंगे जो बहुत ही अद्भुत बात है, और वो ये है कि आज से चार हज़ार वर्ष पहले आठ ऐसे मंदिरों का निर्माण हुआ और वो सभी शिव मंदिर थे जो एक ही लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे बनाए गए। और ये ऐसे आठ मंदिर उन्यासी डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे बने हुए हैं, और ये सारे के सारे मंदिर एग्जैक्ट लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में है, एक स्ट्रेट लाइन में है। और ये मंदिर में से पांच मंदिर पंच महाभूतों को भी दिवंगत करते हैं, यानी कि पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, इनको भी ये रिप्रेजेंट करते हैं ये मंदिर, जिनको पंच महाभूत स्थलम भी बोला जाता है। तो ये मंदिर कौन कौन से हैं? केदारनाथ से रामेश्वरम तक दो हज़ार तीन सौ किलोमीटर से अधिक किलोमीटर का डिस्टेंस है, और ये इतनी दूर में बनाए गए मंदिर एक सेम लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे हैं। और ये मंदिर हैं श्री केदारनाथ मंदिर, कालेश्वरम मंदिर, श्री कालाहस्ती मंदिर, एकांबरेश्वरम मंदिर, नटराज मंदिर, अन्नामलायर मंदिर, जम्बुकेश्वरा मंदिर और रामेश्वरम मंदिर। ये आठों मंदिर एक ही लाइन में है। सबसे बड़ा जो आश्चर्यजनक घटना है कि अगर हम आज भी इन मंदिरों का निर्माण करना चाहें एक लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे, तो ये बिना सैटेलाइट के और जी पी एस लोकेशन के संभव नहीं है। लेकिन चार हज़ार वर्ष पहले जब सैटेलाइट्स नहीं थे, जी पी एस नहीं थे, तब इन आठ मंदिरों को सेम लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे कैसे निर्माण किया गया, ये अभी तक आर्कियोलॉजिस्ट बिल्कुल समझ नहीं पाए हैं और अभी भी एक चर्चा का विषय बना हुआ है। तो ये एक अद्भुत बात है, आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। अगर आप भारत में रहते हैं, इन स्थानों पर जाएं और इनमें जो दिव्य तरंगे हैं, जो अद्भुत वाइब्रेशंस हैं, उसको उसका ज़रूर फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद मित्रों।